नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को स्वागत है हमारे GK question and answers YouTube channel पर। ये हमारे चैनल का पहला वीडियो है। इस चैनल के थ्रू आप लोगों को रोजाना जीके से रिलेटेड ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस एंड आंसर्स के बारे में पता चलेगा, जो कि आपको भविष्य में जाके अलग-अलग परीक्षाओं में काम आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज हमारा पहला वीडियो। तो आज का हमारा पहला प्रश्न ये है, हिंदू धर्म की प्रमुख ग्रंथ कौन-कौन सी है? आंसर है वेद, उपनिषद, महाभारत और रामायण। भारत की सबसे पुरानी सभ्यता कौन सी थी? सिंधु सभ्यता। तीसरा प्रश्न यह है, गुप्त साम्राज्य का समय अवधि कितनी थी? उत्तर है 320 सीई से 550 सीई तक। चौथा प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य का सम्राट कौन था? आंसर है चंद्रगुप्त मौर्य। अशोक को अशोक वर्धन कहा जाता है क्यों? उत्तर है क्योंकि उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचारित किया था, इसीलिए। छठा प्रश्न ये है, महाजनपद की संख्या कितनी थी? उत्तर है 16 यानी कि 16। गुप्त साम्राज्य का सबसे महान राजनीतिक और सांस्कृतिक योगदान देने वाले राजा का नाम क्या है? उत्तर है समुद्रगुप्त। अगला प्रश्न ये है, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य किस वंश के राजा थे? उत्तर है गुप्त वंश के राजा थे। विक्रमादित्य कौन से स्थान के राजा थे? उत्तर है विक्रमादित्य उज्जैन के राजा थे। मौर्य साम्राज्य का सबसे प्रमुख राजनीतिक और धार्मिक योगदान किस राजा द्वारा किया गया था? सम्राट अशोक के द्वारा। अगला प्रश्न यह है, सिंधु सभ्यता का उत्पत्ति किस नदी के तट पर हुई थी? उत्तर है सिंधु नदी के तट पर। अगला प्रश्न यह है, मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ स्थित थी? उत्तर है पाटलिपुत्र में। अगला प्रश्न यह है, अशोक की लिपि का नाम क्या है? उत्तर है ब्राह्मी लिपि। विश्व की सबसे पुरानी धर्म संघ का नाम क्या है? उत्तर है मगध धर्म संघ। अगला प्रश्न यह है, मौर्य साम्राज्य का शासक सम्राट अशोक का पिता कौन थे? उत्तर है बिंदुसार। अगला प्रश्न यह है, महाबलीपुरम किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु में। हड़प्पा सभ्यता का नामकरण किस नदी के नाम पर हुआ है? घाघरा नदी के नाम पर हुआ है। सप्तर्षि नदी किस नदी का पूर्वी नाम है? उत्तर है यमुना। भारतीय नारी जागरण में महिलाओं का बहुत महत्वपूर्ण योगदान देने वाली सभ्यता कौन सी थी? हड़प्पा सभ्यता। आज का अंतिम प्रश्न यह है, महाजनपदों के विषय में पहली ज्ञात जानकारी किस काव्य ग्रंथ में मिलती है? उत्तर है अंगुत्तर निकाय में।